दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन IPPB app में आपको लॉगिन करने के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन करना होगा और रजिस्ट्रेशन करने के बाद में आपको IPPB app में कैसे लॉगिन करना होगा, उसका पूरा प्रोसेस इस वीडियो पे मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले तो आपको आपका प्ले स्टोर में जाके IPPB mobile banking application को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद जब इसको ओपन करेंगे तो आपको अलाउ करके यहाँ पे आपको परमिशन ग्रांट कर देना है और उसके बाद फिर से आपका डिवाइस लोकेशन के लिए व्हाइल यूजिंग द ऐप में क्लिक करना है। व्हाइल यूजिंग द ऐप में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अभी आपका मोबाइल का लोकेशन को ऑन करना होगा, ठीक है। लोकेशन एक्सेस के लिए लोकेशन ऑन कर दीजिए। उसके बाद में आपको यहाँ पे जो इंटरफेस दिखने को मिलेगा इसमें आपको लॉगिन नाउ में क्लिक करना है। लॉगिन नाउ में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अभी देखिए रजिस्ट्रेशन, तो अभी रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपका account number, customer ID, date of birth और आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना होगा। यहाँ पे अकाउंट नंबर मतलब दोस्तों आपने IPPB अकाउंट ओपन करते वक्त जो आपको अकाउंट नंबर मिला था वो अकाउंट नंबर डालना होगा। जो कस्टमर आईडी आपको IPPB अकाउंट ओपन करते वक्त आपको मिला था वो कस्टमर आईडी डालना है। उसके बाद में आपका आधार कार्ड में जो डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आपको डालना होगा। और उसके बाद IPPB मोबाइल बैंकिंग ओपन करते वक्त आपने जो मोबाइल नंबर डाला था वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद में दोस्तों आपको नीचे रजिस्टर में क्लिक करना है और रजिस्टर में क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे एक प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को देखने को मिल जाता है कि प्लीज़ इंटर वैलिड डिटेल्स, यानी दोस्तों आपने सही डिटेल्स डालने के बाद में भी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। ओके, तो ये कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, ये छोटा प्रॉब्लम है। इसको इस वीडियो में मैं आपको यूं ही सोल्यूशन करके दिखा दूंगा। ओके, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों, ओके में क्लिक करना है। ओके में क्लिक करके आपने जो डेट ऑफ बर्थ डाला था वही डेट ऑफ बर्थ में आपका प्रॉब्लम यहाँ पे है। ओके, तो उसके लिए आपको जो डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ को री डालना होगा, अगेन डालना होगा आपको। तो अभी आपको यहाँ पे ये कैलेंडर वाला आइकन में क्लिक करना है। कैलेंडर वाला आइकन में क्लिक करके कैलेंडर को निकल लेना है। उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे गौर से डालना होगा। तो कैलेंडर जब निकल के आ जाएगा, यहाँ पे जो 2023 आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे क्लिक करना है आपको। 2023 में क्लिक करके आपका डेट ऑफ बर्थ का ईयर यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, यानी इस तरह से आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। ओके, तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ का ईयर सेलेक्ट कर लेना है। आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो ईयर सेलेक्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे जो मंथ देखने को मिल रहा है ऊपर में, यहाँ पे जो दिसंबर या जो भी मंथ देखने वाले मंथ में क्लिक करना है। मंथ में क्लिक करने के बाद अभी आपका डेट ऑफ बर्थ का वो जो मंथ है मंथ सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद में डेट सेलेक्ट कीजिए। डेट सेलेक्ट करने के बाद में अभी आपको सेट में क्लिक करके डेट ऑफ बर्थ को इस तरह से आपको यहाँ पे सेट कर लेना है।
यानी आपको इनवैलिड डिटेल्स को दूर करने के लिए सबसे पहले आपका अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी को सही से डालना है। उसके बाद में आपका डेट ऑफ बर्थ को सही फार्मूले यूज़ करके मैंने जिस तरीके से दिखाया उस तरीके से आपको डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद में आपका मोबाइल नंबर डाल दीजिए और मोबाइल नंबर डालने के बाद में आपको नीचे रजिस्टर में क्लिक कर देना है।
रजिस्टर में क्लिक करते ही पहले का इनवैलिड डिटेल्स का प्रॉब्लम यहाँ से हट जाएगा और उसके बाद आपको यहाँ पे सेट एम पिन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ओके, तो अभी आपको दोस्तों यहाँ पे न्यू एम पिन के जगह पे आपको कोई भी चार डिजिट का यानी चार नंबर का आपको यहाँ पे एम पिन क्रिएट कर लेना होगा। ओके, तो आपको चार डिजिट नंबर एम पिन यहाँ पे डाल दीजिए ऊपर में और सेम एम पिन नंबर को आपको नीचे री इंटर एम पिन में डालना है। ओके, इस तरह से आपको एम पिन बना लेना है। बना के आपको नीचे सेट एम पिन में क्लिक करना है। सेट एम पिन में क्लिक करते ही अभी यहाँ पे देखिए
ऐड सिक्योरिटी क्वेश्चन। अभी यहाँ पे दोस्तों आपको बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, वो क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे डालना होगा।
क्वेश्चन
क्वेश्चन का आंसर डालना आपके लिए इसलिए जरूरी है कि अगर किसी वजह से आपका IPPB account open नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपका सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर के जरिए आप उसको रिकवर कर सकते हैं या तो ओपन कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पे आपको हर क्वेश्चन का आंसर आपको देना जरूरी है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, what is the place of your birth. अभी आपका जन्म का जो जगह जगह का नाम डालना होगा। अगर आप क्वेश्चन को चेंज करना चाहते हैं तो क्वेश्चन के ऊपर क्लिक करके उस क्वेश्चन को आप चेंज कर सकते हैं, दूसरा आंसर रख सकते हैं। ओके, तो मैं यहाँ पे क्वेश्चन में प्लेस ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करता हूँ, उसके बाद मैं प्लेस ऑफ बर्थ का नाम डाल देता हूँ। ओके, उसके बाद नीचे what is the first school that you have attend, अभी आपने कौन सा फर्स्ट स्कूल में गए थे वो स्कूल का नाम डालने से हो गया यहाँ पे, यानी आपको याद रखना है, जो भी आप डालेंगे आपको याद रखना है। ओके, उसके बाद आपको what is the name of your favourite friend, अभी आपका फेवरेट फ्रेंड कौन है या किसी के फ्रेंड का नाम यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद आपको नीचे देखिए आपको देखने को मिलेगा what is the name of your favourite teacher, अभी आपका फेवरेट टीचर कौन था, किसी एक टीचर का नाम यहाँ पे डाल दीजिए। इस तरह से आपको सारे क्वेश्चन का आंसर आपको देना है, दे के इसके स्क्रीनशॉट आपको रख लेना ताकि आपको फ्यूचर में काम आ जाए। उसके बाद आपको सबमिट में क्लिक करना है और यहाँ पे सबमिट में क्लिक करते ही आपका फ़ोन परमिशन के लिए यहाँ पे आपको अलाउ में क्लिक कर देना। अलाउ में क्लिक करते ही अभी आपके IPPB के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को दोस्तों आपको यहाँ पे एंटर करना है और ओटीपी यहाँ पे एंटर होते ही आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा IPPB mobile banking app में। ओके, तो रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल। अभी आपको यहाँ पे लॉगिन में क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए लॉगिन में क्लिक करती है अभी आपने अभी जो एम पिन बनाया था 4 डिजिट का 4 अंक का, उस एम पिन आपको यहाँ पे डालना है। एम पिन के जगह पे एम पिन डालते ही दोस्तों यहाँ पे देखिए अभी आपका जो IPPB mobile banking application है इस तरह से आपका IPPB mobile banking open हो जाएगा। ओके,
और यहाँ से अभी यानी आपका IPPB mobile banking के जरिए अभी आपका अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हैं। अगर आप नीचे आएंगे तो आप फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं और नीचे आएंगे तो यूपीआई सर्विसेज आपको मिलेगा, यानी आप यहाँ से पैसा भेज सकते हैं, पैसा रिसीव कर सकते हैं। और भी नीचे आएंगे तो माई सर्विसेज के नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखने को मिलेगा। और बिल पेमेंट्स में आएंगे तो आप मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, यानी इलेक्ट्रिसिटी बिल, गैस बिल वगैरह आप यहाँ से पे कर सकते हैं।
इसके अलावा भी अगर आप ऊपर 3 डॉट में क्लिक करते हैं, ये जो मेनू है, मेनू में अगर आप क्लिक करते हैं मेनू के आइकन में, तो उसके बाद आपका माई प्रोफाइल में अगर क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट डिटेल्स यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे माई प्रोफाइल में क्लिक कर दीजिए। माई प्रोफाइल में क्लिक करते ही अभी आपका अकाउंट का यानी IPPB mobile banking का अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे निकल के आ जाएगा। आपका एड्रेस, आपका mobile number, email ID, PAN card, saving bank account number, ये सब यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको पता चल चुका है कि IPPB mobile banking आपको कैसे एक्टिव करना है, कैसे लॉगिन करना है उसके बारे में। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आपको इस तरह का नया नया वीडियो मिलता रहे।